नमस्कार हल्चुल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हल्चुल पर अमरिसर के थाना इसलामाबाद की पुलिस ने दो नशात असकरों को किया काबू एक किलो आइस दो किलो पेंतालिस ग्राम हैरोईन पांच सो बीस ग्राम सूडो फेबरीन की बरामत अमरिस्तर के थाना वीरका की पुलिस ने एक नशात अस्कर को किया काबू 20 क्राम हेरोईन की बरामत जालंदर कमिश्टरेट पुलिस ने सडक सुरक्षा और जागरुपता कारेकरम के तहत जालंदर के होट स्पोर्ट स्थानों पर लगाई विशिशना के 43 जालान काटे अरब हल चल विस्तार से अमरिस्तर पुलिस कमिशनर अंजीत सिंग धिल्लो के दिशा नर्देशों पर नशे की खिलाफ चलाईगी मुहिम की तहत थाना इसलामबाद की पुलिस को सवे बड़ी सफलता हासिल होई जब पुलिस ने दो नशात असकरों को कबू किया इस समंद में जानकरी देती हुए पुलिस कमिशनर अंजीत सिंग धिल्लो ने बताया कि पकड़े के दोनों अरुपियों की पास से एक किलो आईस दो किलो पैंतालिस ग्राम हैरोईन पांच सो ग्राम सूडो फेडरीन ब्रामत की गी है वहीं गुप्त सूचना के अधार पर अरुपियों को काबू किया गया है जिनके खिलाफ पहले भी एंडी पी सी एक्ट के कैई मामले दर्च है उन्होंने बताया कि ये सारा नशीला पदार्थ पाकिस्तान से मगवाया गया है वहीं उन्होंने कहा कि फिलहाल दोनों पर मामला दर्च कर आगे की पूचताच की जा रही है जैसे और भी खुलासे होने की संभवना है अमरी सार से हल्चोल के लिए सुनील खोसला की रीपोर्ट हो इसी ओदे फर्दर लिंक्स दे विच एक होर व्यक्ति अर्ष दीप सिंग रिफ्तार की था उस अर्ष दीप दी फर्दर साइंटेफिकली ओदे लिंक्स नो से डवेलप कर दे हुए एगल नमी पता लगी कि इना दा गहां एक पिछे होर गुर्वाक्ष लाला वासी श्य हीरोएन आइस जिन्हों मेटा फिता माइन कहतें देने ओहो लिया के इदर सप्लाई कर दा ओस लड़ी देता है था शीरी दरपनालू वालिया जिन अगरानी हेट साधी पलीस पार्टी ने एक किलो आइस दो किलो हीरोएन ते पांसो बी ग्राम परकरसर जड़ा के सूडो फ बड़ा जड़ा नशियां दे जड़ा रैकट सी गा ओनों से बस्ट कीता ए जड़ी आइस हूं दीया हीरोएन दे नाड़ों बद एडिक्टिव हूं दीया क्योंके अकसर होन अफगानिस्तान दे विच ओपियम दी जड़ी या खेतीया ओनों बैन कीता ओदी लिम्टेड प अमरिस्तर पुलिस कमिशनर अंजीत सिंग धिलो के देशा नर्देशों के अनुसार लूट पार्थ था नशिय की खिलाफ चलाएगी मुहिम की तहत थाना वेरका की पुलिस को उस समय बड़ी सफलता हासिर हुई जब थाना वेरका पुलिस ने एक व्यक्ति को हैरोइन सहित काबू किया इस अमन्द में जानकरी देते हुई थाना वेरका के पुलिस सदिकारी अमन जोत को और ने बताया कि सूचना के अधार पर नशा बीचने वाले एक व्यक्ति को काबू किया गया है जिसके पास से 20 क्राम हेरोइन बरामत की गी है तो वहीं पकड़े गी अरोपी क पहचान लखविंदर सिंग के तौर पर हुई है जिसके खिलाफ पहले भी कई ममले दर्च है उन्होंने कहा कि आरोपी को माननी अदालत में बेशकर रिमांट पर लिया चाएगा ताकि उससे आगे की पूचता चीचा सके जिससे और भी खुलासे हुने की संभव ना है अमर पहले जोड़े हैं जोड़े हैं जोवी फोन दिया डटेल लाय रहे हैं तो पुश्ट जारी है अपाजी ओ पता लगजेगा कि तो लाक है अंदा है अधि बैगरोंड दे दो एक बेटा या बेटी या वाइफ ते फिल हार एद दी कोई चीज अगे सामने नी आई एदे बास है यहां कि बेटे बारे पोश्ट जारी है एदा बेटा की कर देया ते वाइफ ते कर दा कमी कर दिया एदे कुल उसमान मिले होने नू अगे पोश हान जी वेखो जी जितों लेओंदाया अगे वेज़दाया टी मेंबर से जरूर होनगे फिलाल पोश्ट जारी है अजे तक इनने एदन दा सानू कोशनी दसे और रिमांड लायके फर्दर अगे पोश्ट करूंगे साड़क सुरक्षा और जागरुकता कारेकरम पर विशेश अभ्यान के तहत कमिशनरेट पुलिस चारंदर ने होट स्पोर्ट स्थानों पर विशेश नाके स्थापित की तो वहीं पुलिस कमिशनर स्वपन शर्मा के निर्देशन में पीपीएस एसीपी ट्रैफिक चाल अंदर आतिश भाटिया की देखरेक में विशेश अभ्यान चलाया गया इन प्रतिबंधों को आउदेश उलंगन करताओं को काली फिल्म, संशोधित, साइलैंसर और बिना उच्च सुरक्षा नंबर प्लेटों को अव्योग करने के लिए चालान करना था जो कानूनी नहीं है तो वहीं शेहर भर में चेक पॉइंट स्थापित किये गे और पी ओएस पहशीनों के माध्यम से मोके पर ही भुगतान के साथ उलंगन करताओं के तैटालिस चालान काटी गए इसका उदेश्य साडक सुरक्षा बढ़ाना और वाहनों के लिए अनुमत कानूनी संशोधनों के बारे में सार्विचन एक जागरूपता बढ़ाना था जो आलंदर से हल्चल के लिए केमराबेंट सुरेंद्र बाबा की रिपोर्ट यह फिल्मावलियां गडियां ते जेड़ां दी हाई सेक्योरिटी नंबर प्लेट्स नहीं है किया उननों आज खास रोप के चेकिंग किती जाए सब्सक्राइब आज चार तो साथ वजे दी स्पेशल ड्राइब दे विच असी चौदा एसे चोजो नाल लाएके शेर दे क्रिटिकल होट स्पोर्ट से ट्रेफिक पुलिस दी वदद देनाल एज एडियां मोही उननों चला रहे हैं जिदे विच हुन तक असी चालीच इच चलान मशीन दे चुरू चलान कर चुलें तब्लिक नसर की अपील करोंगे सारे नों यही अपील है कि ट्रैफिक पुलिस देनाल सही उग करन ट्रैफिक नियमा दी पालना करन जिलंदर दी सड़ता नों सेफ बना लाएक अमरिस्तर में इंप्रूब्मेंट ट्रस्ट की टीम बाहर सरकारी जमीन पर नाचायस कब्जे किये जा रहे हैं उन्होंने कहा कि अदालत के अदेशों पर वे पिछले काफी लंबे समय से इस जगें की मुन्यादी भी करवा रही थी और बार बार अपील भी की चा रही थी कि जो सरकारी जमीन है उसे खाली किया चुए लेकिन अपने घरों के बाहर बाग बनाए गए हैं और नाचायस कब्जे किये गए हैं इस दोरान उनकी लोगों के साथ बहस बाजी भी हुई उन्होंने कहा कि अब अदालत में ये लिखकर भीज रहे हैं कि जिस समय ये सारे नाचायस कब्जे हुए उस समय जो जो अधिकारी उनके नाम लिखकर आदालत में भीज़े जा रहे हैं जिसके लिए वे जिम्मेदार हैं तो वहीं नियू अमरिस्टर के लोगों को कहना था कि ये कब्जे पेचले 15 वर्षों से हुए हैं तब क्यों नहीं विभाग के टीम कब्जे खाली करवाने के लिए पहुंची विभाग के अधिकारियों की शेह पर ही कब्जे किये गए हैं और आब उन्हें तंग परिशान किया जो रहा हैं आमरिस्टर से हल्चल के लिए सुनील खोसला की रीपोर्ट से चिर्वाग के लिए से बाइब निगरान इंजनियर इंप्रूब्मेंट ट्रस्ट एंड एक्जेक्टिव अफसर इंप्रूब्मेंट ट्रस्ट इस सारे नूँ पार्टी बनाया है कि विजेडियां इंप्रूच्मेंट्स होई हैं पब्लिक लेंड दे उत्ते अलॉंग दा रोड्स वो सरी एंप्रूच्मेंट्स जड़ी हैं गिया और मूब नहीं करवा रहा है ट्रस्ट वो दे वास्ते सीगा पहलना भी यही डेट सीगी उस डेड़ दे जड़ा सीगा कोट ने डिरेक्ट सीगे उन्हाने फिर उत्ते दस्या कोट दे में चुके जी एक रिलना ने बापस फेर लगा लिए ते फिर कोट ने उस तो बाद बड़ा स्टिक्ट ओडर पास कीता है जिन्हीं वी इंक्रोच्मेंट्स ने रिमूव करा के उसे एफिड़ फाइल करना है एंड नाली असी ज लास्ट पॉर्चनिटी इस तो बाद कोई भी किसे की सुद्धी कोई डेट या कोई हो नहीं दरता जाएगा इसे पांच टीमा बनाई है जी जड़े साड़े ऑफीशल साफ दिया साड़े पांच एक्सें ने हर एक एक्सें नाला सी एस्टी होते जेई इते नाला उना दा स्टाफ टेच करके वह सारे उते उनानों पेथे डिप्यूट कीता है गया तांके जड़ा है सारा सिस्टेमेटिक होगे किसे किसे ना क्यों जाए इस तरह ना हो बेए पुल्स पर साचनि वेट करें जी पुलीस पोर्स दी वेट कर रहे है तो ड्यूटि में जटेट निवे आज लोका ना कोई देनी कोई बंदी है किया इसारे पैसे अधे टाठी को अपने स्टीक रहां जो तौंद है तो लुका ना लट्ट लेन ये किते हैं है जिल्क法 में आइक बड़ा जाए जिसे तरह बनांदी है पहल्त लोका ने बनारी घ्र के ने ने बड़ी बड़ी मली पाजी जिननी जिनना बंदेदा प्लॉड रखी वही है पर अगर एक पैली तो रोग देता जाना तो आपके प्रशासंद आपके पेल नहीं रोकिया बिल्कुल नहीं रोकिया तो बाच बड़ा वे देते हैं बड़ी जावेगी लुकाने के लिए आज भी तुसी जाओगे कई पुल्स वाले बड़े वड़े असे रहें या कई प्रोमेंटर्स नहीं आपके पुल्ड़ा आगे रख्या है वोदी कार भी करो गया ते चलाओ को नहीं तो नहीं का रहें ते उनना वले कफी बड़ा नहीं इटियो साथ चलो हुने साथ डेड़ सालो यह थे आए जो लेक्षन दो बाहर आए है उस तो पहले थे आई नहीं सीखे इटियो साथ भी कुछ कहते हैं पाजी खुले मैंक में फीज चल दी है उन्वाज है पहला अंदर पिक्का बदल तक है विचोलिया में सुनी लिटाया आटे करती है रखिए रखिए नहीं शल्म करणा करते का बेजाम के दो लंग में फिराड़ से रिखने हैं अग दुल्सुद neutrino टे करा मधस्षर यह रहे है अगिया कंब द Parao सब्सक्राइब कर दो कि लोग लटे नजर आ रहे हैं कि लोग लटे नजर आ रहे हैं कि नहीं किस तरा पांडल जाए जी जैसे कुई कि लिए कि आले रहे हैं क्लिए कर देट करने जा रहे हैं कि आखे हैं कि अधिक प्राफें अध्य को 실ै के शेडिया पांडल फ्यक्राइब कि भुठाएब कर देद हो ता हुद आ हैं तरिक देट धिया जालए है सोशल मीडिया पर मजहूर सूफी गाइका जोती नूरा पर राममंडी के पास मारपीट की खबर वाइरल हो रही है तो वहीं एसीबी जोरांदर सेंट्रल निर्मल सिंग्नी मीडिया को जानकरी देते हुए बताया कि यह घटना गत सुवे राममंडी के पास हुई उन्होंने बताया कि अरोप है कि जोती नूरा का पूर्व पती कुनाल पासी उन्हें परिशान कर रहा था जब वे राममंडी के पास मिले तो उन्हें मार पीठ हुई इस्तमन में पुलिस स्टेशन राममंडी चारंदर में भिविन धाराओं के तहत ममला दर्च किया गया चारंदर से हल्चल के लिए केमरमेंट सुरेंद्र बाबा की रिपोर्ट थाना राममंडी ते वेच एक इंसिटेंट रिपोर्ट होया सिगा कि जड़ी सूफी गाई का है कि जोत्ती नूरां ये उन्हें देते किसे ने फिजिकल सॉल्ट कीता तो इस सुचना दे जड़ा हैगा ड्यूटी अफसर जर्मन जी सेंग एस से यूम आपके ते बुचा थी तो फेलहाल जड़ा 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 अपना जड़ा ये बियान सानों लगवाया थाना राममंडी बुचकी तो जड़ा बियान दे कॉंटेंट से मताब के जड़ा जड़ा देल जामने के जड़ा होना पहला पती सीगा कुनाल पासी तो अक्सरी जड़ा हैगा स्नैपचैट करके जयां वर्टसेफ दियोते पॉल करके तो तांग परशान करदा सी ते उन्हों एक हैंदा सीगा के वही तो मैंनों अकल्ली मिल आदरबाइस ओदे कोड कोई हो कुनाल पासी जड़ा हैगा ते जोती नूरा नो थे जड़ा हैगा अपना जड़ा खाई ओबरा ओधी थल्ली है कठे होए ते जगों जोती नूरा ने देखिया कि गड़ी दे विच कुनाल पासी दनार ओर भी तेंचार नौ जवान हैगे ने तो यत्र के ओधी गल्पता प्लास ओने देखिया प्लास ओने देखिया फिजिकल सॉल्ट की था इंदा में टाइम जड़ा जोती नूरा ड्राइवर सी ते उन्हें जड़ा हैगा बचाया तो जड़े है कुनाल ते नादी दोस्ती गे ओ तो गड़ी पी जाके लागे तो और गड़ी नूचेस काते हु सीदे लाके जड़ा रोके अते हुआ अन्हों गालवाद पुछी में टाइम जड़ाइब ह्योर्ण जड़ा है जड़ा है तो मच्टे पाहँ की थे वखें पाहर टो टेनाने जड़ा है काप्लाभी आए पुती और थी आखियो जड़ीन कॉन्त on the вли passed rec oderbelak ब्स टोल्ट सब्सक्राइब करें जब हमारी टीम ने लोगों से बात की तो उन्होंने कहा कि इस बार गर्मी ने लोगों का बुरा हाल कर रखा है जसकारण लोगों के कारवार भी बहुत कम हो गए हैं गाउं के ग्राहक गर्मी जादा होने के कारण नहीं आ रहे हैं तो वहीं लोगों ने बताए कि गर्मी के कारण कई लोग बिमार भी हो रहे हैं जुन्डियाला गुरू से हल्चल के लिए अशुनी श्रमा की दीपोट. को भाते लोगे लोगे में सक्याइब। बीटेवा नार बिट्यक अगर से तोड़े दोट आपम्रेश्सी सभीज। इने यादानिटेश्स। अग्ट्विक्या। अपैज्स। अशुनी चब्सक्तुर्ट इनेखेण दोटब्सक्त अच्ब्सक्त।। अपाइब।। तैमा देड़ी करना लग बहुत जाजा पहन दिया है इसलिए टैमा देड़ी गर्मी पहन देड़ी है त्थि परे मुर के बदल बरी आंदी या चिते चते महर के चले जांदे लेकर खास बार इसलिए अवारी। सब्सक्राइब करने जारी है समंध में जानकरी देते हुए रैंबो सरकस के मेनेजर ने बताया कि अम्रेसर में पती दिन तीन शो होंगी इस दोरान उन्होंने सभी शहरवासियों से रैंबो सरकस को बढ़ चड़ कर देखने की अपील भी की उन्होंने कहा कि जो कोई भी रैंबो सरकस के क्लावंज और इदर अम्रिस्दर में पस्ते रंपो रॉप सरकास आया है यह बहुत बढ़ी सरकस है अम लोग 10 में भी हम रवारा चल रहा है अभी स्वाट में चल रहे और 10 से अम लोग स्टेज बें बहुत करीबन दो साल से स्टेज भी कर रहे हम लोग जैसे की दिल्ली में पंचकुला में लुदियाने में सब हम लोग स्टेज करके आ रहे हैं तो बहुत अच्छा बहुत मजानवाल है तो आप लोग सब लोग आईएगा बहुत शूह है शाम को तीन बजे से शुरू होते फिर शाम को सब पांच बजे दुसरा शूब आठ बजे तीसरे शूब होगा और आप लोग देश विदेश में नहीं इंदुस्तान में नहीं इसलिए एक तम लुडिएना में फ्रोग्र्टा में दो बार किया था दोनों बार आउस पेखा ऑडिन्स मिला था बहुत प्यार बिला लोगों अब रूद देशों किया था में सब्सक्राइब वियोता है जाओं का आप लोग जाए धृत गॉल्डन मंद्री में जाए मात अटक किये दुवा मांगिये और एक टाइम आईए सरकस देखने के लिए क्योंकि एक मोका बार बार नहीं मिलते केबल गैरा दिन के लिए हम लोग के यहां पर आया है तो एक गैरा दिन कंदर आप कभी भी आके एक शो देख के जाएए देख मदन बधन ने परियावरन सरक्षन की देशा में एक महत्वपून कदम उठाया है उनके पास चार कनाल जमीन है जिस पर भी पहले धान की खेती करते थी लेकिन अब उन्होंने पेड़ों के महत्व को समझते हुई अपनी खेत में पेड़ लगाने का निरने लिया इस कदम स चाते हैं बलकि भूमिकत चल सतर को भी सुधारना चाते हैं इस पहल को साकार करने के लिए मदन बधन ने एंजियो दिशादीब से संपर्क किया वहीं दिशादीब ने उनकी मदद करती हुए उनकी जमीन पर दोसों फलदार और च्वायादार प्रेड लगाए एंजियो के अध्यक्षर लॉइन एसम सिंग ने कहा कि मदन की तरहें हम सभी को परियावरन सरक्षन के लिए आगे आना चाहिए और अपना योगदान देना चाहिए इस मौके पर क्यप्टन जस्विंदर सिंग तरसेम चौलंधरी गुर्णूर और एंजियो की अन्य सदस्य भी उपस् अध्री जी लेवलीज इन्वस्ट्री दो गुर्णूर ते साथे और दोस्ट जिड़े ने असी अध्य पिंड थाबल के दिविच्चा जिड़ा बिलकुल संसारपुर तो अगे ते जिड़ी आने दे विचकार करना है गया आज एक बहुत सेत्मंद रुजहान जो है समाजवास पे उजी सिर्जना होई है और बहुत ही अगावदू विचारा देता हर नहीं हमेद कराइट मदन बदन जी जो अमेरिकानों बढ़ाओं करते ने उन्हाने जो नेगी जो रवाइती खिती है उन्हों छड़के ते टेम दिशादीप नों कहा कि इस जगह से असी प्लान्टिशन करनी चाने हैं ताके गलोबल वार में नों काट करने विच ए अपना हिस्स मेर्डे विच जो जमीन दा ठेका है और進 audit फे का और शारी हजार प्रेया एक एक कर्दा है और इन ने तग्रीबन चार कनार संबीन देवेची जड़ी है है ंसी अद्श्त जर् करीव जड़े ने उडुम्तर Force दार्ट जड़े ने और उखलाए मतलव वhou हब घ्जार प्या साल दा जड़ा इनानू मिल सगदा सी चो ने जी खेती दे ज्यां कड़कर जीर वेती खेते विचो उनू तरंजली दे के इनाने इते दिरक्त रगवाए जे छांदार भी फालदार भी के जनानू पशुपंचीता खाण के वातावर निशोदर रहेगा इनाने वदिया कंदे असी ओस गल्देतार निया के पवन गुरू पानी पिता माता तर्दमात तोई पानी साफ होए हवा साफ होए तर्थी हरी परी सानू दिसे एस उद्दम दे वेच इम दिशादीप ने जड़ा उना उद्दम किता उदे जड़े सेगे ओ बीसी साव से सेक्टी रेड क्रोस ज जड़े वो तनवादियां के असी अपने एस मनुरस दे विच यू है उस सफल हो सके हैं मैं चौंदा के पंजाब दे और नो कभी इन अवंगो एस अदा वदू विचार दे विच जड़ा है इस काफरी नो जड़ा है ओ अगे तुर्दा करन बहुत बहुत तनवाद्दम सा तो अड़ा पेंट थाबल के वाले आंदा जिन्हाने नवी पर तुड़ी है वो पाई है और पंजाब के रोकी दा उनसांड करन के जो हैं अलों जी मैं माधन पाज़ां मैं वैसे अमेरिकन सिटीजर में परे लाइन साथी करवा तो इसे लिए आप खौद भी काफी लाग लखाया चार कनाड़ हो है चार कनाड़ दिक्री बहुत लाएं ते बगकी बड़ी नदी मेर मंदीर साथी बहुत हल्की थी अन्जियो देशादीप ने बस्ती बाबा खेल के गौतम नगर स्थित अविवस्थित पार्क को गोद लेकर उसके रख रखाव के जिम्मेदारी लिए तो वहीं हरा भरा और स्वाच चालंदर मिशन के तहत देशादीप ने निशकाम सिवा सोसाइटी और गोल्डन हेल्थ कलब के साथ मिलकर इस पार्क की सफाई और पौधार उपन का कारेश शुरू गिया वहीं देशादीप की टीम ने पार्क की सफाई करते हुए यहां व्रिक्षार उपन भी किया इस अफसर पर देशादीप के उध्यक्षर लोईन एसम सिंग ने बताया कि आगामी 15 दिनों म यह पार्क आम जुनता के लिए खोल दिया जाएगा जैसे लोग यहां पर व्याम सुभे और शाम की सेर कर सकेंगे इस पहल का उदेश ना कैबल शित्र की हर्याली बढ़ाना है बलकि लोगों को स्वच्छ और स्वस्त वातवर्म प्रदान करना भी है वहीं उन्होंने का कि दिशादीप निशकाम सिवा सोसाइटी और गूल्डन हेल्थ कलब की संयोक्त पहल की स्थानी निवासियों ने भूरी भूरी प्रशन साकी और उमीद जताई कि इस शित्र में स्वच्छता और हरयाली का स्थर बहतर होगा इस मोक्य पर तसेम चालंदर उपाद्यक्ष शर्मा उपस्तित रही जालंदर से हल्चल के लिए किमरामेर रजनीश शर्मा की लिपोर्ट इत्थे गौतमनगर दे विच एक जो पार्क है किसे समय बहुत वदी अबनाई गी सी अज विस्था पे धालग दे विच्छा है वोल्डर्स फिट्रस करब इन्नों मेंटेंड कर रहा सी उना दे सद्धे ते अजसा नो इत्थे प्लांटिशन वास्ते मुलाया गया सी ते इ अजने जो और सुनीता डोगरा जी सुष्मा डोगरा जी जो के वाइस प्रेजिलेंट ने उनना दे सहयोग नाड उनना दे मार्क दर्शन दे नाड इस पार्क नू एक नवा रूप जड़ा है वो जित्ता जा रहा है और ठीक 15 दे बाद इस पार्क नू वेच तुसी लोका जालंदर के शहीद बाबू राब सिंग नगर निवासी राचंदर कुमार बाबा ने एक भीट वारता के दोरान बताया कि कुछ वर्ष वहले उनकी बेटी के किसी विवात के चलते जालंदर की थाना डिविजन नंबर एक में एसाई नरेंदर मोहन वेड कॉंस्टेबल सु इस वरान एसाई नरेंदर मोहन और हैड कॉंस्टेबल सुमन कुमारी ने उनकी बेटी के साथ बहुत दुर्विभार किया था जिसकी वीडियो भी उन्होंने बनाई है इस समंद में उन्होंने ओच्छ पुलिस प्रशासन अजगारियों के पास अपनी शिकायत भी दरच कर पाई थी लेकिन अभी तक उनकी कोई सुनवाई नहीं हुई है इसलिए उन्होंने उच्छ पुलिस प्रशासन से उन्हें नियाए दिलाई जाने की मांग की है तो वहीं एक अन्या मामने में राचेंदर कुमार बाबा ने बताया कि उन्हें वर्ष 2018 में कुछ पैसों की जर अलंदर से मिलवाया जिसके बाद उन्होंने नाजी से तीन लाख रुपए चार प्रतिशत ब्यास की दर पर ले लिए और अपनी आई-ट्वेंटी कार नाजी की पास बतार सिक्यॉरिटी रखवा दी उन्होंने बताया कि उन्होंने नाजी को दो लाख पच्छ पच्छ थ से उकता रुपी के खिलाफ बंती कारवई करने की मांग की है जालंदर से हल्चल के लिए केमरामेन कुलदीब सिंग की रिपोर्ट बिच्छों तक के मारें के बार कड़े आ गया जाद रहिक असी कुड़ी वाले सरवाई पहला हम दीए दिकाऊ हो के एसाई नरिंदर मोन आज लेडिस काॉंस्टेबल सुमन कमारी जेड़े के मैंनू और मेरे गुडियानू अथि पर मेरे गुडियानू च्छाती दे का सू मेरे चोटे बेटे ने मुवाइल ते वीडियो बनानी चाहिए ओधे भी थपड मारे गए और मैं इस दिश्कायत आधनिये सर्दार डी सीपी सहब गुर्मी सिंग जीनु किती ओना ने एसाच्चो रिजेश कमार जीनु एड्यूटी लाई के तुसरी एदे खलाफ कारवाई क किती जब मुलाजमा दे पर कोई सनवाइद में फेद बारा डी सीपी सामनों मिले हैं ओना ने एसीपी सुखजिंदर सिंग जीनु एक श्काय सोंब देती हैं ओना ने मेननु ता मेरी गुडियानु जिस तरा बैये बनाता आओ बेठो कार दें यह वह कोई गालने कोई आज तक वो डूटी ते तनात ने मेरी मांग सीगी कि एना दोना नूं डिसमिस कीता जावे क्योंकि एक पूलसदी वर्दी नूं आतपाता जावे थे बड़ा तकड़ा बोवालमा जंदा मेरी तक उडियानु छाती तो फड़या को सोन मारे गए बेटे मेरे तपड मारे भ इचे एक डेकर दवारा जीसे एक सेद् शक्ति पेड श्री देवीय तisode मंदर रतवासनी पर्स्थ्यत विशव मुक्टी मासरे पूर्माणी ध्यावे सबताहिक भेजन संधिया करवाई की जिसमें सर प्रतम मात्रिपुर मानली फ्यालीसा का गुनगान राजक मर्फ सहकल एंट पार्टी द्वरा किया गया जिसके पश्वात भजन का एक सुख बिंदर हैपी एंट पार्टी नी माभगवती की भजनों को गाकर उपस्तित माभगतों को जूमने पर विवश कर दिया माता की चौंकी में मंचे संचरनन बदीवानन ने किया सफसर पर वरिष्टो प्रधान ललित गुप्ता कोशा ध्यक्ष पविंदर बहल पूर्व प्रधान विनोद गुप्ता सीमा गुलोतरा यादव खोसला रवन शर्मा सौरफ शर्मा दविंदर प्रभाकर भारत वुशन बजाज जगमोहन सिंग खोसला सहीद असंख्य भक्त से जनु पस्तित रहे जालंदर से हर्चल के लिए क्रमरमें रजनीश शर्मा के लिए आजायाई जायाई गणवति महराजा जायाई आजायाई बढ़े जी बिनाएक सित्याता तरिश्ची पे इताता तुम आहो रिपीजित रिजग के लिएगताता तुम आहो करते हम ईचार उसे हिसे उसराहिस राव पपार बनाने काचनर भियो छकारत आकारदा कार आड़ंदात हो है प्रावाव आएनियात दोड़ पड़े चाही दिशाम वेच तेरा ही मराजे चाही दिशाम वेच तेरा ही मराजे पुनियातारी दिय। तेरा मौताजे पुनियातारी दिय। तेरा मौताजे सानुझी दे मुलकाता दा मायनी हाथ जोड़ पड़े कुर आथ दोड़ा तेरा मायनी हाथ जोड़म पड़े कुक सम् छूड़ी आखा सुखिलोले nellbelsोड़न छेके लेखोने स्नुके मर्यां चीओ चुति कर चो अभिसा, चैहिं करने भशी टरभात शनुके वैरेको लिए। कर्या काहि कर चुदु हम लिए राव dau्यां चैहिं करता चैहिं सेुखिल। और अब अन्त में हल्चुर्व कीकती विधियों पर एक नज़र फिर से आमरिसर के था ना इसलामाबाद की पुलिस ने दो नशा तसकरों को किया काबू एक किलो आइस दो किलो पैंतालिस ग्राम हैरोईन पांच सो बीस ग्राम सूडो फेबरीन की ब्रामत अमरिसर के थाना वीरका की पुलिस ने एक नशा तसकर को किया काबू बीस क्राम हैरोईन की ब्रामत जालंदर कमिश्टर एट पुलिस ने सडक सुरक्षा और जागरुपता कारेकरम के तहत जालंदर के होट स्पोर्ट स्थानों पर लगाई विशेशना के 43 जालान काटे इसके साथ ही अब तक इगती विधियास माप्त होती हैं और तासा अच्छवनकर के लिए देखते रहे हैं हल चुरू